अभी हमारे भाई प्रदीब बंसल जी और सुमन जी जो महराश्री के आज्या से ये प्रकृति हमारी मा है उस मा का श्रिंगार जैसे एक एक कन्या है एक मात्रिश शक्ति है उसका श्रिंगार उनके वस्तरों से आभूशनों से होता है तो वह और शोभनिया होती है और दर्श और एक व्रिक्ष लगाने से ऐसा सास्त्रों में भी लिखा है कि सब लोग तो ये अश्वमेधादी यज्य नहीं कर सकते मानि सैक्डों यज्य करने से जितना पुन्ने मिलता है उतना पुन्ने एक व्रिक्ष लगाने से मिलता है ये हमारी परमपरा तो ऐसे सहस्रों यज्य करने का पुन्य महाराश्रे के आशोंशी से जिनको उपलब्द हो रहा है ऐसे हमारे प्रदीव जी और उनकी धर्मपतनी सुमन क्या नाम है सुमन जी सुमन ये हम बजपन में लगाया करते थे पीपल का बड़ का नीम का पेड वही इतने सुन्दर सुन्दर पेड लेका हैं एक बार जोरदार इनको अभिननदन है भाई ये यहां से अप पेड जाएंगे और ब्रिज में लगेंगे एक बार जोरदार अभिननदन है यमना जी के किनारे और ये पीपल का इतना बड़ा पेड है और सुमन जो है अपने वजन जितना पेड उठाके लाई है उसको भी जोरदार आशिरवाद ये अभी तक करीब कितने हो चुके करीब पचास करीब सतर हजार पेड लगाए जा चुके हैं कितना बड़ा एक आदर्श कीर्तिमान पुर्ज महाराश्री के सारिद्धी में वहाँ पर संपन्न हो रहा है और उस उपवन का नाम भी पतंजली उपवन रख रहे हैं महारश्री पतंजली को आदर देती वी गोरव देती वी उनका संबान करते हुई तो एक बार बाबा का संबान करते हुई तो महाराश्री कहरें बाबा का संबान करते हुई तो सब रिश्यों के संबान में ही सब बाबाओं का संबान तो हमारे जो पूरवज हैं हम उनको गोरव देते हैं तो वो अपना ही गोरव है क्योंकि हम अपने उन पूरवजों के ही प्रतिरूप हैं तो भाई प्रदीब जी को और उनकी यशश्विनी जह धर्म पत्नी जो उनके हर धर्मकारिये में उनके साथ में रहती है ऐसी सुमना को एक बार सब के और से भात भात अभिनंदन है उनको प्रणाम है आज के कारे क्रम को हम इसी ही संकल्प के साथ यहां से विराम देते हैं फिर दो पहरो और शाम के सत्र यथावच चलते रहेंगे कल प्रभात में पुना योग सत्र होगा बोलिये भारात माता की गव माता की सत्य सनातन वहीद का धर्म की जै